क्या आपको पता है कोलंबिया की वो कौन सी नदी है जो हर साल मौसम के हिसाब से अपना रंग बदल लेती है, और ऐसा कैसे पॉसिबल है? और क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे खतरनाक जहर कौन सा है जिसका सिर्फ 8 ग्राम पूरी दुनिया की आबादी को खत्म करने के लिए काफी है? चलिए जानते हैं इन सभी फैक्ट्स को। फैक्ट नंबर 1, ये तो आपको पता ही होगा कि काला गुलाब दुनिया के सबसे ज्यादा रेयर फूलों में से एक है। पर क्या आप लोग जानते हैं प्लांट डेवलपर्स के अकॉर्डिंग पूरी दुनिया में कहीं पर भी काला गुलाब naturally exist ही नहीं करता है। जो आप लोग इंटरनेट पर भी काले गुलाब की फोटोज देखते होंगे वो एक्चुअली काले कलर के नहीं बल्कि डार्क रेड कलर के होते हैं। यहाँ तक कि टर्की का हेफ्टी डिस्ट्रिक्ट जो अपने काले गुलाब के लिए दुनिया भर में फेमस है, वहां पर उगने वाला काला गुलाब भी कम्प्लीटली काले कलर का नहीं होता बल्कि यह डार्क रेड और स्लाइटली ब्लैक कलर के होते हैं। फैक्ट नंबर 2, जो lychee हम खाते हैं वो वैसे तो हमारे लिए बहुत फायदेमंद होते हैं क्योंकि इनमें विटामिन सी, पोटेशियम और कॉपर जैसे और भी बहुत से मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि हार्ट डिसीज, डायबिटीज और कैंसर जैसी बीमारियों से बचाने में हेल्प करते हैं। पर lychee खाने के यह सभी फायदे तभी है जब हम सिर्फ और सिर्फ इसके सफेद वाले हिस्से को खाएं, वो भी पूरी तरह से पकने के बाद, गलती से भी इसके बीज को नहीं, क्योंकि शायद आपको पता ना हो कि lychee के बीज में MCPG नाम का एक जहरीला कंपाउंड पाया जाता है और अगर कोई व्यक्ति lychee के बीज को ज्यादा अमाउंट में खा ले तो इससे उसका ब्लड शुगर एकदम से नीचे गिर सकता है, उसे वॉमिटिंग हो सकती है, वो कोमा में जा सकता है, यहाँ तक कि उस व्यक्ति की मौत तक हो सकती है। इसलिए हर हाल में lychee के बीज को खाना अवॉइड ही करना चाहिए। ये नहीं कि lychee खाने में अच्छा लग रहा है तो एक बार इसके बीज को भी खा के ट्राई करें, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। फैक्ट नंबर 3, कोलंबिया में मौजूद कैनो क्रिस्टल नदी दुनिया की सबसे सुंदर नदियों में से एक है। पर जो बात इस नदी को बाकी नदियों से अलग और खास बनाती है वो ये कि ये नदी अलग अलग मौसम के हिसाब से अपना रंग बदल लेती है और दिखने में बिल्कुल एक बहते हुए इंद्रधनुष के जैसे लगती है। पर ऐसा कैसे होता है? तो इसका रीजन ये है कि इस नदी का पानी बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, जिसकी वजह से इस नदी के नीचे की सतह तक बिल्कुल साफ साफ दिखाई पड़ती है। और ये तो आपको पता ही होगा कि पानी का कोई कलर नहीं होता, इसको जिस भी कलर में मिला दो ये उसी कलर का दिखाई पड़ता है। तो ऐसे ही जब इस नदी के नीचे अलग अलग कलर के एक्वेटिक प्लांट उगते हैं तो उनके कलर रिफ्लेक्शन से यह नदी बिल्कुल कलरफुल दिखाई पड़ती है। और जैसे ही मौसम बदलता है इसके नीचे उगने वाले एक्वेटिक प्लांट का कलर भी चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से ये एक्वेटिक प्लांट बदलते मौसम के साथ नदी को एक नया कलर दे देते हैं। और नदी के कलरफुल दिखने के लिए सिर्फ एक्वेटिक प्लांट ही नहीं बल्कि इसके साथ साथ इसके नीचे मौजूद काले पत्थर और पीली मिट्टी भी जिम्मेदार है। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है 19 फरवरी 2019 को भारत के पहले robot police को केरल के पुलिस फोर्स में भर्ती किया गया था, जिसका नाम था केपी बोट, जो कि एक ह्यूमनॉइड रोबोट था और इसका काम था पुलिस हेडक्वार्टर के सामने ड्यूटी देना और वहां पर आने वाले लोगों को जरूरत के मुताबिक रास्ता बताना और जितना पॉसिबल हो उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करना। और ये इस बात को साबित करता है कि आने वाले टाइम में हर एक सेक्टर में रोबोट्स इंसान को रिप्लेस कर सकते हैं, जो कि काफी हद तक सही भी होगा, पर एम्प्लॉयमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सही नहीं होगा।
फैक्ट नंबर 5, पूरी ही दुनिया में मौजूद सबसे खतरनाक जहर है बोटोक्स यानी कि बोटुलिनम टॉक्सिन। ये जहर न्यूरोटॉक्सिन होता है जो कि सीधा नर्वस सिस्टम को डैमेज करता है और इसे क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम नाम का एक बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है। ये जहर कितना ज्यादा खतरनाक है इस बात का अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि जॉन टिमरेल की एक किताब the poison paradox के मुताबिक इस जहर के 1 ग्राम का 10 करोड़वां हिस्सा ही एक इंसान की जान लेने के लिए काफी है और इस हिसाब से इस जहर का मात्र 8 ग्राम पूरी दुनिया की आबादी को खत्म कर सकता है। पर यह डाटा सिर्फ ये बताने के लिए है कि ये जहर किस हद तक खतरनाक है, क्योंकि प्रैक्टिकली 8 बिलियन लोगों में 8 ग्राम जहर को बांटना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल ही है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो अभी सब्सक्राइब करिए ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching this video.